किसान भाई, मुझे काफ़ी सारे किसान भाई कॉल करते रहते हैं कि हमको napier grass से अच्छा मुनाफा नहीं मिल पा रहा है, हमने वो वैरायटी लगाई थी तो वो वैरायटी के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, ये वैरायटी लगाएंगे तो हमको ये प्रॉब्लम आ गई। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन, हमारे पशु दूध नहीं बढ़ा पा रहे हैं, हमारे पशुओं को अच्छा खा नहीं पा रहे हैं, तो यानी कि बहुत सारे क्वेश्चनों का जो कि मैं वीडियो में जो कॉल के जरिए देते देते थक जाता हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि इसी के जरिए मैं एक वीडियो के थ्रू ही सारी जानकारी दे दूँ ताकि किसान भाई जागरूक हो जाए, ताकि napier grass लगाने तो आपको कौन कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए और किस तरीके से आपको अगर अच्छा napier grass लगाएंगे तो आपको बेनिफिट, अगर napier grass अच्छे तरीके से सेलेक्ट कर लेते हैं तो यानी कि अपने पशुओं से पचास परसेंट खर्च भी बच जाता है और अपने पशुओं से दूध मुनाफा भी अधिक बढ़ता है, यानी सौ ग्राम से लेकर दो के जी तक दूध उत्पादन देखने को मिलता है। तो ये आपको यहाँ पर जो किसानों को नहीं मिल पा रहा है या फिर उनके पशु खा नहीं पा रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें जो किसान बहुत ही सारे जो स्टिक सेल करते हैं, जो napier grass के स्टिक सेल करते हैं, वो आपको दलदल में फंसा देते हैं। आप जो वैरायटी मांगते हैं तो वो वैरायटी नहीं दे पाते हैं और बाकी जो भी उनके फार्म में ऑलरेडी जो एक वैरायटी लगी हुई है तो वो बाकी सारी वैरायटियों को बता देते हैं और वो वहाँ पर उसी तरीके से वैरायटियों को बेच देते हैं। यानी कि इस सारी चीज़ों के निवारण के लिए ये वीडियो बनाना पड़ रहा है ताकि किसान भाई जागरूक हो जाएं, चाहे मेरे से खरीदो या कहीं से भी खरीदो। मैं इस बिजनेस को बिल्कुल बिजनेस नहीं मानता हूं। मेरे पास में ऑलरेडी मल्टीपल ऑप्शन है पैसे कमाने के। इसको मैं एक बिल्कुल किसानों की हेल्प के लिए लगा रखा है ताकि किसानों को ये फार्म जो मैंने इतना बड़ा फार्म सेलेक्ट कर रखा है तो किसानों को एक अच्छी वैरायटी जो मांगे वही चीज़ मिल पाए। और यहाँ से आपको कौन सी वैरायटी अच्छा मुनाफा देगी, कौन सी वैरायटी से आपको अपने पशु दूध बढ़ा पाएंगे, कौन सी वैरायटी से आपको दूध नहीं बढ़ा पाएंगे, वो सारी जानकारियाँ मिल जाए। और अच्छे से आपको ये भी नहीं कि आपको मैं सारी जानकारी ये भी देता हूँ कि जब लगा लिया था आपको वहाँ पर कि आपको कोई प्रॉब्लम आ गई तो वहाँ पर आपको सोल्यूशन कैसे निकाला जाएगा, आपकी वैरायटी से अच्छा मुनाफा नहीं, जैसे कि ग्रोथ नहीं मिल रही है, हर प्रकार की जानकारी के लिए आपको इस फार्म से आपको सारी जानकारी दे पाऊँ। मकसद यही है कि किसानों को एक अच्छी मेरे जरिए हेल्प मिल जाए। बाकी अगर आप सोचोगे कि ये इसके जरिए पैसा कमाने से ऐसे जानकारियाँ, मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं है, क्योंकि मेरे पास में मल्टीपल इनकम सोर्स है जो कि मैं इससे भी कई गुना ज़्यादा कमा लेता हूँ। इसका तो यही करता हूँ मैं कि बाकी किसानों को जो काम करते हैं उनका भी मुनाफा निकल जाए और जो काम में जो सारा मेरी टीम मैनेजमेंट करती है इसको napier grass के फार्म को, तो ताकि वो सारी चीज़ें जानकारी मतलब उनको उनकी मजदूरी निकल जाए और उनका कि उनको जो किसान ले रहे हैं तो उनका भी हेल्प हो जाए, इधर को इनकी भी जो टाइम से पैसे कमाने का गुजारा होता रहे। बाकी मैं इस फार्म को बिल्कुल ऐसा नहीं मानता कि मैं आपको इसके जरिए मैं पैसा कमा लेता हूँ बहुत ज़्यादा, तो बाकी ऐसा कोई भी रीज़न नहीं है। बाकी मेरा मकसद ये है कि जो किसान भाई मेरे से बार बार कॉल करते हैं तो बाकी वहाँ से यही कहते हैं कि जो कहीं से भी खरीद रहे हैं उल्टा सुल्टा वैरायटी खरीद लेते हैं, तो वो यही कहते हैं कि हमको ये वैरायटी ली थी, हमने उत्तर प्रदेश से ली थी, यू पी से ली थी, हमने या महाराष्ट्र से ली थी, तो यानी हमने वहाँ से राजस्थान में उस वाले फार्म से ले ली। तो यानी कि आपको ताइवान जायंट किंग वैरायटी का एक ही फार्म है जो कि आपको सबसे भारी मात्रा के अंदर आपको इस फार्म के अंदर वैरायटी का पूरा पूर्ण आपको वैरायटी मिल जाएगी। और बाकी हमारे पास में यही वैरायटी नहीं है, बाकी पहले से हमारा ग्यारह साल पहले से काम चल रहा है तो वो बाकी सारी वैरायटियाँ उपलब्ध है। लेकिन हम जो किसान को सारी जानकारी दे देते हैं कि कौन सी वैरायटी लगाना चाहिए, कौन सी वैरायटी नहीं लगाना चाहिए, तो कौन सी वैरायटी के अंदर आपको इतना मुनाफा मिल जाएगा, इतना वैरायटी ये वैरायटी लगाओगे तो आपको भरपूर तरीके से मात्रा में बेनिफिट मिलेगा। सर्दियों के अंदर आपको कौन सी वैरायटी चलेगी, सर्दियों गर्म सर्दी खत्म होते ही आपको कौन सी वैरायटी चलेगी, सर्दियों के अंदर कौन सी वैरायटी चलेगी, यानी सारी प्रकार की जानकारी दे के हुए तब जाके हम स्टिक भेजते हैं किसी भी किसान भाई को। और जो किसान भाई ये प्रॉब्लम जो ये क्वेश्चन करते हैं मेरे से बार बार, जो मैं थक जाता हूँ जो क्वेश्चन का आंसर देते देते, तो वो आपको सबसे बड़ी क्लियर मैं ये कर देता हूँ कि आपको जहाँ से एक अच्छा फार्म से ही आपको स्टिक खरीदना चाहिए, ताकि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो पाए कि आपको कौन सी वैरायटी लगा रहे हैं तो आपको कौन सा किस, किस तरीके का मुनाफा मिलेगा, अपने पशु दूध बढ़ाएंगे या नहीं बढ़ाएंगे, और जो वैरायटी मांग रहे हैं तो वो वैरायटी मिल पाएगी नहीं मिल पाएगी। चाहे आप किसान हो, आपको पता नहीं है napier grass के बारे में कह का भी, तो लेकिन आप यहाँ पर चाहे मेरे फार्म पे आ जाओगे तो वहाँ पर आप ये चीज़ को क्लियर नहीं कर पाओगे कौन सी वैरायटी अपन को खरीदना चाहिए। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि ऑनलाइन सारी जानकारी दे देता हूँ ताकि आपको कौन सी वैरायटी खरीदना चाहिए, कौन सी वैरायटी से आपको अच्छा मुनाफा मिलेगा, कौन सी वैरायटी से मुनाफा नहीं मिल पाएगा। तो ये सारी चीज़ क्लियर की करने के बावजूद ही मैं किसानों की ये सारी हेल्प करता हूँ, ताकि किसानों को एक लगाने के बाद में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसका भी सोल्यूशन करके दिखाता हूँ, ताकि आपको जो भी प्रॉब्लम आए तो आपको यहाँ पर ये सोल्यूशन निकल पाएगा। और बाकी जो लोकल किसान भी बहुत सारे सेल कर रहे हैं, और ये मेरा मतलब नहीं है कि लोकल किसानों को मैं कुछ उल्टा सुल्टा बोल रहा हूँ, लेकिन जो भी कोई सेल कर रहा है, चाहे लोकल्टी में सेल करो चाहे ओरिजिनलिटी में सेल करो, लेकिन सेल करने का मतलब ये होता है कि स्टिक का आपको पूर्णतः जानकारी होनी चाहिए कि आपको वैरायटी जो आप लगा रहे हो तो वो वैरायटी पूरी तरीके से सही वैरायटी दें, और इसका बीज पकाने की जो स्टिक पकाने की विधि क्या होती है, किस तरीके के कितने टाइम के अंदर पकता है, और कितने दिन के जो फर्स्ट बार लगाते हैं तो उसके कितने दिन बाद में हमें स्टिक निकाल सकते हैं, और कितना मॉइस्चर के अंदर हमको स्टिक निकालना चाहिए। और एक पौधे के अंदर आपको एक डाली के अंदर आपको पंद्रह से दस पंद्रह स्टिक निकल जाती है, लेकिन उसमें से आपको कितनी स्टिक होती है वो आपको कामयाब रहती है। जो इसकी गांठें होती है वो कितनी, जो एक पौधे से दस से पंद्रह स्टिक निकलती है यानी गांठें निकलती है, लेकिन उसमें से आप रहती है। और वो हम सारी चीज़ें जानकारी देकर तब जाके भेजते हैं, क्योंकि मैं आपको क्लियर कर देता हूँ जो कि बाकी फार्म में आपको कोई भी क्लियर नहीं कर पाएगा, होती है वो ही कामयाब रहती है, उसके अंदर पूर्णतः से उसकी क्वालिटी चढ़ती है। और बाकी अगर कुछ लोग ऐसे भी सेल कर रहे हैं जो कि नया पौधा ऐसी अभी यानी छः महीने पहले एडजस्ट कर लिया और उसी से स्टिक निकाल के पका के दे रहे हैं, तो वो भी एक गलत तरीका है। तो यहाँ पर यार कि आपको जो किसानों को ये फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है तो वो कहीं से भी कैसे भी जो उनको नॉलेज नहीं है कहाँ से खरीदें, किस तरीके की वैरायटी खरीदें, कौन सी वैरायटी खरीदें, तो उनको यहीं पर क्वालिटी गिर जाती है, क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि napier grass कहाँ से खरीदें। और जो लोकल सेल कर रहे हैं उनको यही पता नहीं है कि स्टिक पकती कैसे है, कितने दिन की अवधि के अंदर इसका स्टिक निकालनी चाहिए और कितने पौधे की मॉइस्चर होना चाहिए, कितना इसका चाहिए, वो सारी चीज़ें क्लियर करके ही napier grass खरीदना खरीदेंगे, तब जाके आपको एक अच्छा मुनाफा मिल पाएगा। अगर आप लोकल्टी में फंस गए तो आपका पशु ना तो दूध बढ़ाएगा और ना आपको ये पशु अच्छे से खा पाएगा, क्योंकि जो वैरायटी अच्छी है, जो अच्छा पशु खाते हैं, सर्दियों के अंदर भी आपको ग्रोथ मिल जाए और आपको सर्दियों के अंदर ग्रोथ नहीं मिलने वाली वैरायटी कौन सी है, सर्दियों के अंदर चलने वाली वैरायटी कौन सी है, वो सारी चीज़ें क्लियर कर दे, ताकि वो फार्म से आपको खरीदना चाहिए, ताकि आपको हर प्रकार की जानकारी मिल जाए। तो बाकी आपको अगर अच्छा लगे वहीं से खरीदो, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन जो बाकी सारे बहुत सारे किसान या सौ दो सौ पाँच सौ रुपये के लालच के चक्कर में या फिर कोरियर के चक्कर में, तो ये हानि कि आपको यहाँ से कोरियर की भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। हर ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी कोई भी इंडिया के किसी भी कोने के अंदर मंगाओगे तो आपको बहुत ही कम से कम प्राइस के अंदर कोरियर के जरिए हम भेज देते हैं। यानी कि आपको ये नहीं सोचना है कि हम बहुत दूर पड़ रहे हैं तो हमको कोरियर बहुत ज़्यादा लग जाएगा। बहुत ही कम कोरियर के अंदर हम इसको प्रोवाइड करवा देते हैं, जिससे कि किसान को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले। क्योंकि हम ये सारी चीज़ें जानकारी रखते हैं कि हमको कौन से कोरियर से भेजेंगे तब जाके हमको जो किसानों को सस्ता कोरियर पड़ेगा और अच्छी वैरायटी यहाँ से हमको सारी चीज़ें मेंटेन करके तब जाके देते ही हैं। तो यानी हर प्रकार की जानकारी आपको अच्छे से मिल पाए, जो कि किसान भाई बहुत ही ज़्यादा दलदल में फंस रहे हैं। तो यानी कि एक चीज़ मैं चाहे मेरे से खरीदो या कहीं से भी खरीदो या मेरे से मत खरीदिए बिल्कुल भी, मैं ये बिल्कुल नहीं कहता, लेकिन आपको क्लियर करके ही खरीदना है ताकि आपको एक अच्छा फार्म हो और जाके वहाँ पर आपको अच्छी सारी चीज़ें क्लियर कर दे, सारी जानकारियाँ दे दे और आपको जो लगाने से कितना प्रॉफिट मिलेगा, लॉस मिलेगा, वो सारी जानकारियाँ दे सके और आपको जो वेराइटी मांग रहे हो वो वेराइटी दे पाए। तो ये वीडियो बनाने का मकसद यही है। और तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि पशुपालन से रिलेटेड बहुत सारी जानकारियां लेके आने वाला हूं, जो कि किसान बहुत ही सारे दलदल में फंस जाते हैं, उनका पशुओं से उतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं ले पाते हैं। लेकिन मैं ये सारी जानकारी पशु से रिलेटेड मैं हर प्रकार की जानकारी लूँगा, क्योंकि ये तो सर्दियों के लिए मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि सर्दियों के अंदर आपको पीछे एक साइड में देख रहे हो ताइवान जायंट किंग वैरायटी है। बाकी मैं आप सारी वैरायटियों का भी लोकेशन के अंदर वीडियो डाल दूंगा ताकि आपको ये सारी चीज़ें जानकारी हो जाए कि कौन सी वैरायटी सर्दियों के अंदर चलती है, कौन सी वैरायटी सर्दियों में नहीं चलती है। तो हर प्रकार की जानकारियाँ लेके तब जाके ही आपको स्टिक खरीदना चाहिए ताकि आपको हर प्रकार की क्लियरिटी हो कि ताकि आपको पशुओं से बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यही ये जो किसान भाई कॉल करते हैं या फिर यार कि हमने वहाँ से खरीद लिया था या फिर वहाँ से खरीद लिया था, हमको अच्छा मुनाफा नहीं मिल रहा है, तो ये क्लियर कर लो कि आपको कहाँ से खरीदना है और अच्छी वैरायटी कहाँ से मिलेगी। मेरे विश्वास हो तो मेरे से खरीदो, बाकी आपको जहाँ से विश्वास हो वहाँ से खरीद सकते हैं। बाकी अगर मैं ऐसा कहता कि मेरे से ही खरीदो खरीदो, बाकी आपकी इच्छा हो वहाँ से खरीदो, लेकिन जहाँ से भी खरीद रहे हो तो आपको क्लियर ज़रूर कर लेना है ताकि आपको कौन सी वैरायटी लगाएंगे तो आपको कितना मुनाफा मिल पाएगा, कौन कितना मुनाफा नहीं मिल पाएगा। ये सारी क्लियर करने के लिए ये वीडियो बनाने का मकसद था। तो I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा क्लियर तरीके से कि आपको ये मुनाफा कब जाके नहीं मिलता है। बाकी अच्छे तरीके से आप सेलेक्ट करते हो napier grass तो आपको हंड्रेड परसेंट यानी कि अपने पशुओं से दूध मुनाफा बहुत ज़्यादा मिलता है और अपने पशुओं से होने वाला खर्च है उसमें से फिफ्टी परसेंट खर्च बच जाता है। तो I hope किसान भाइयों आप एक अच्छी वैरायटी लगाइए, सही जानकारी लीजिए, सही तरीके से कौन सी वैरायटी आपके लिए बेनिफिट दे सकती है, कौन सी वैरायटियाँ आपको साइलेज के लिए काम आएगी, कौन सी वैरायटियाँ आपको यहाँ पर सी एन जी के अंदर काम आएगी। तो यानी कि जो भी प्रकार की जानकारी वो सारी जानकारी ले सकते हो, तभी जाके napier grass लगाइए। इसका बहुत ही ज़्यादा फायदा भी होता है, लेकिन गलत तरीके से सेलेक्ट कर लोगे तो वहाँ पर आपका कोई भी फायदा नहीं हो पाएगा। चलिए इसका फिर मिलूंगा नई वीडियो में नए टॉपिक से। तब।